नमस्कार दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं कंप्यूटर टेक यूट्यूब चैनल। मेरा नाम उत्तम है। आज हम आपको बताने वाले हैं बिहार बोर्ड परीक्षा 2020 में जो होने वाला है मैट्रिक का, उसका पैटर्न बदलाव हो गया है। बहुत बड़ा बदलाव लाया है बिहार बोर्ड ने। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में कि क्या क्या बदलाव लाया गया है। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे के पूरी जानकारी इस वीडियो में चैनल में देते रहते हैं। बिहार बोर्ड से जुड़ी जानकारी, झारखंड बोर्ड से जुड़ी जानकारी देते रहते हैं। तो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हो सके तो अपने दोस्तों के पास ये वीडियो शेयर कर दीजिए ताकि वो लोग भी जान सके कि बिहार बोर्ड 2020 की परीक्षा जो होने वाली है उसका पैटर्न चेंज कर दिया गया है और ये इजी किया गया है कि हार्ड किया गया है, सारा इस वीडियो में जानकारी देने वाले हैं। तो हमारे वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो चलिए देखते हैं क्या क्या बदलाव आया गया है और किन किन बातों का ध्यान रखना पड़ेगा आपको और कितने मार्क्स आएंगे और कितने नंबर का रहेगा आपका एग्ज़ाम, सारा ऑब्जेक्टिव कितना नंबर का रहेगा, सारा इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिए, अंत तक देखिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए ताकि वो भी जान सके। और अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि हमें एक बहुत ही बड़ी खुशी मिलती है। आप वीडियो को लाइक करते हैं तो वीडियो को प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए। चलिए देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, किस तरह से आपका मार्क्स नंबर मिलेगा। देखिए आप पैटर्न में क्या क्या बदलाव आए हैं, चलिए देखते हैं। बिहार बोर्ड अब ऑब्जेक्टिव प्रश्नों में भी मिलेगा विकल्प। जी हाँ, अब ऑब्जेक्टिव प्रश्न में भी आपको विकल्प मिलेगा, ऑप्शन मिलेगा। अगर ये क्वेश्चन नहीं जानते तो दूसरा क्वेश्चन बना सकते हैं जिसमें आपको 10 प्रश्न एक्स्ट्रा दिया जाएगा। जी हाँ, 50 प्रश्न के बदले होंगे 60 प्रश्न सवाल। 60 में से आपको 50 का आंसर देना है। जी हाँ, जवाब आपका 50 देना है और 10 आपका एक्स्ट्रा रहेगा जो कि आप ऑप्शनल रहेगा। आप उसमें से जो अगर सही लगेगा आप जानते हैं उसी का टिक लगा सकते हैं। तो चलिए नीचे की ओर देखते हैं क्या क्या बदलाव किए गए। मैट्रिक इंटर की वार्षिक परीक्षा, देखिए मैट्रिक इंटर की वार्षिक परीक्षा 2020 में पैटर्न में बदलाव। बिहार बोर्ड ने ऑब्जेक्टिव के प्रश्नों में 20 प्रतिशत विकल्प देने का निर्णय लिया है। जी हाँ, अब 20 प्रतिशत विकल्प में अब आपको मिलेगा। देखिए, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से मैट्रिक और इंटर की वार्षिक परीक्षा प्रश्न पैटर्न में एक बार फिर से बदलाव किया गया। अब अब दोनों परीक्षाओं में 50 के बदले 60 बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे। छात्रों को इन 60 प्रश्न में से 50 प्रश्न का जवाब देना होगा, यानी ऑब्जेक्टिव प्रश्नों में भी अब छात्रों को विकल्प मिलेगा। इससे पहले ऐसा नहीं होता था। बोर्ड अध्यक्ष आनंद के किशोर ने बताया कि मैट्रिक व इंटर के प्रश्नों में प्रश्नों के पैटर्न में बदलाव किए गए हैं। छात्र की सहूलियत के लिए यह निर्णय लिया गया है।
नया निर्णय के अनुसार 100 अंक के विषय में 60 प्रश्न बहुविकल्पीय होंगे, जबकि 70 अंक के विषयों में 42 प्रश्न ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे। जी हाँ, अगर 70 अंक का जो विषय होगा उसमें आपको 42 प्रश्न आपको ऑब्जेक्टिव मिलेगा, आप टिक लगाकर अपना जवाब दे सकते हैं। यानी हर प्रश्न में 20% ऑब्जेक्टिव सवाल को उठा बढ़ा दिया गया है। छात्रों को एक्स्ट्रा प्रश्न दिए जाएंगे ताकि वे सही उत्तर का जवाब दे लिख सके। बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर ने बताया कि अगर किसी भी बच्चे को ने गलत ये से गलती से जवाब जानबूझकर सही साठ को टिक कर दिया तो पहले पचास प्रश्नों पर ही उसके अंक जोड़ जोड़े जाएंगे। जी हाँ, अगर गलती से आप साठ प्रश्न में टिक लगा देते हैं और तो आपको पच, पहले पचास प्रश्न सही जवाब ही जोड़े जाएंगे, ऐसा में आपको एक्स्ट्रा नंबर नहीं मिलेगा। ऐसा नहीं, इसलिए परीक्षा के दौरान बच्चों ऐसा नहीं हो पाए, इसलिए बच्चे इन बातों का ध्यान रखें। साठ में से पचास सवाल के सही जवाब दें। तो देखिए, जितने भी छात्र छात्राएं इस वीडियो को देख रहे हैं, यहाँ पर आपको समझना बहुत ही ज़रूरी हो गया है, क्योंकि आप यहाँ पे गलती करेंगे तो आपका हो सकता है बहुत बड़ा नुकसान। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखिए क्या-क्या बदलाव हुआ गया है और क्या किन-किन बातों का आपको ध्यान रखना है। तो देखिए, साठ में से कहीं से भी सही जवाब देने पर उसे गलत जवाब से रिप्लेस किया जाएगा। जी हाँ, अगर आप कहीं गलत जवाब दे दिए तो उसमें आपको रिप्लेस कर दिया जाएगा। इसी इसलिए परीक्षा के दौरान बच्चे इस बात का ध्यान रखें कि वह साठ में से पचास के ही सही जवाब दें। आप साठ प्रश्न आपको दिए जाएंगे, लेकिन आपको सिर्फ पचास का ही जवाब देना है। तो आप एक्स्ट्रा जवाब ना दें, इनसे आपको दिक्कत आ सकती है। जिस जिसका प्र, जिन प्रश्न का आंसर आप जान रहे हैं सिर्फ उन्हीं प्रश्नों का जवाब दें। तो वीडियो कैसा लगा, जितने भी छात्र छात्राएं देख रहे हैं वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर दीजिए ताकि वे लोग भी समझ सकें। तो साठ प्रश्नों में से पचास के ही जवाब देना है आपको। तो इस बार काफ़ी हल्का कर दिया गया है, आप अच्छे नंबर से पास हो सकते हैं और आपको लिखना भी नहीं पड़ेगा कॉपी भर भर के। तो इस बार सरकार ने बहुत ही बड़ा फैसला लिया है, तो बहुत ही अच्छा खुशखबरी था इस। तो वीडियो को शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, मुझे मोटिवेट मिलता है। तो प्लीज़ प्लीज़ अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ। तो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए। ऑल द बेस्ट, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।
Harder.